अस्सलाम वालेकुम friends, आज हम बिल्कुल करारे आलू पैटी के साथ Maggi alootikkiburger बनाएंगे, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल टेस्ट का, जो बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत आसानी से बन भी जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने दो बड़े साइज़ के आलू को बॉयल करके उसे एकदम अच्छे से ठंडा कर लिया था फ्रिज में करके। अब यहाँ पे मैंने उसे कद्दूकश कर लिया है। अब इसमें सब्जियों में आप अपने पसंद के कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च, कॉर्न्स, कुछ भी। मैंने यहाँ एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, बिल्कुल छोटे से टमाटर का स्किन वाला पार्ट है, और एक छोटा सा गाजर और कुछ हरी मिर्चें ली हैं। पैन में बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाल दिया है। यहाँ पे हम प्याज को डाल देते हैं और सिर्फ इसे हमें सॉफ्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने बस इसे ज़रा सा कवर कर दिया था ताकि फटाफट हो जाए। तो सॉफ्ट होने के बाद यहीं पे हम यहाँ गाजर और जो हरी मिर्चें और टमाटर है वो डाल देते हैं और मिक्स कर देंगे। और इसे भी सिर्फ हम दो मिनट के लिए ढक देंगे ताकि ये भी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे ये भी हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। तो हम जो आलू को कद्दूकश किया था वो डाल देते हैं। और यहाँ पे अब हम इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे, जिसमें एक टीस्पून नमक है, नमक थोड़ा सा तेज़ रखेंगे, एक टीस्पून धनिया पाउडर है, और यहाँ पे डालेंगे हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाला डालेंगे। और यहाँ पे हम डाल देंगे अब हाफ़ टी स्पून के करीब ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर, और इन सबको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें हम एकदम लास्ट में इसको उतारने से पहले इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून भर के चावल का आटा, जिसमें से अभी हम सिर्फ एक टेबल स्पून डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद फिर जो बाकी बचा है वो डाल के दोबारा हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसे सारा मॉइस्चर इसका एब्जॉर्ब हो जाएगा और खूब करारे बनेंगे। अब यहाँ पे इसे रख देते हैं कि ये ठंडा हो जाए। सेम उसी पैन में मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल ले लिया है और उसमें बिल्कुल छोटा सा एक प्याज डाल दिया है। सॉफ्ट करने के बाद उसी में एक टमाटर डाल देंगे। यहाँ पे हम अपनी मैगी बनाने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हम उसे एकदम सादा नहीं रखेंगे, थोड़ा फ्लेवरफुल रहेगा तो अच्छा रहेगा। हरी मिर्चें डालने के बाद इसे मैंने बस दो मिनट के लिए ढक दिया था। तो इसे अब यहाँ पे हल्का हल्का सा सॉफ्ट हुआ है। तो यहाँ पे हम इसमें एक गिलास पानी डाल देंगे और इसी जगह पे हम मैगी को डाल देते हैं। आप अपने पसंद के नूडल्स यानी एपी नूडल्स भी डाल सकते हैं। उसका मसाला डाल के इसमें बॉयल शुरू हो गया है। तो इसे बस हम दो से तीन मिनट के लिए ढक देते हैं कि पानी सूख जाए और मैगी सॉफ्ट हो जाए, ओवर कुक नहीं करना है। तो इसे कवर कर देते हैं। फिर अब इसे हम देख लेते हैं। यहाँ देखिए सारा पानी एब्जॉर्ब हो गया है और मैगी भी कुक हो गई है, बस ओवर कुक नहीं हुई है। तो ऐसे यहाँ पे ड्राई इसे रखेंगे, इसे भी साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे जो हमने मिक्सचर बनाया था आलू का वो एकदम ठंडा हो गया है। अब यहाँ पे दो टेबल स्पून भर के मैदा ले लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो से तीन टेबल स्पून, और इसका एक घोल बना लेते हैं। ऐसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, बस मीडियम।
अब हम पैटी बना लेते हैं। हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और एक अच्छा सा बड़ा सा आलू का पोर्शन ले लेते हैं मिक्सचर का। और यहाँ पे देखिए अच्छे से हाथ से दबाते हुए थोड़ा साइडों को अच्छे से चिकना कर देंगे। ऐसे हम रोल भी कर सकते हैं। तो इसी तरह हमारी दूसरी टिक्की भी तैयार हो गई है, ये देखिए। तो ऐसे हम बाकी भी बना लेंगे। यहाँ पे जो हमने मैदे का घोल बनाया था इसमें हम अपनी टिक्की को डिप करेंगे। और यहाँ पे मैंने ड्राई ब्रेड क्रम्स ले लिए, घर के बने हैं। बस ब्रेड को आप तवे में या धूप में सुखा के उसे ग्राइंड कर लें। तो यहाँ पे इसे कोट करने के बाद एक हाथ से और हम इसे ब्रेड क्रम्स में डाल देंगे और दूसरे हाथ से हम इसे अच्छे से उलट पलट के इस पर बहुत अच्छे से क्रम्स को लगा देंगे और थोड़ा सा ऐसे हाथ से कर देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा हो वो निकल जाए। तो ऐसे ही हम बाकी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने अपने तीन टिक्कीज़ बने हैं, उनको तैयार कर लिए हैं। इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं फ्रीज़ में एक हफ़्ता दस दिन के लिए, और आराम से जब आपको बनाना हो तब आप इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पे बिल्कुल बाज़ार के जैसा बहुत आसानी से हम बर्गर सॉस बना लेते हैं। उसके लिए तीन टेबल स्पून भर के मेयोनीज़ लेंगे, एक से डेढ़ टेबल स्पून टोमेटो सॉस डाल देते हैं, हाफ़ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। इसको मैंने सिर्फ कलर के लिए डाला है, इस जगह पे आप फूड कलर ले सकते हैं। इसको हम बहुत अच्छे से मिक्स कर देते हैं तो हमारा बर्गर सॉस बनके तैयार हो गया है। यहाँ पे मैंने एक अनियन को स्लाइस कर लिया है और एक टमाटर को। अनियन को अगर ऐसे आपको कच्चा खाना हो तो थोड़ी देर के लिए पानी में डिप कर दें तो थोड़ा सा माइल्ड हो जाता है, खाने में अच्छा लगेगा। और यहाँ पे हमारी सारी चीज़ें रेडी हो गई हैं, burger sauce, onion slice, tomato slice, tikki और मैगी भी हमारा थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो अब हम यहाँ पे जो हमारा बर्गर बन है इसको कट कर लेते हैं और यहाँ पे इसमें थोड़ा सा ऑयल या घी डालेंगे और इसे हम थोड़ा एक साइड से क्रिस्पी कर लेते हैं। तो बस एकदम लो फ्लेम पे रखेंगे और जब तक ऐसा कलर नहीं आ जाता इसको भी हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पे अपनी टिक्की को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, ऑयल भी मीडियम हॉट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म तेल में नहीं इसे फ्राई करेंगे और ना बहुत ज़्यादा स्लो पे। अभी इसे बिल्कुल नहीं उल्टे पलटेंगे, सिर्फ ऊपर ऊपर से थोड़ा ऑयल डाल देंगे। तो यहाँ जगह बना के मैंने तीसरा भी डाल दिया है। तो यहाँ ये मीडियम फ्लेम है और अब इसे एक साइड होने पे इसे पलट देते हैं और यहाँ दूसरे साइड भी हम इसे क्रिस्पी होने तक, अच्छा कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। फ्राई होते में ही इस काफ़ी क्रिस्पी है, आप इसका क्रिस्पीनेस सुन सकते हैं। तो ये दूसरे साइड भी अच्छा कलर आ गया है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसे एक स्ट्रेनर पे रखेंगे ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए और ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा करारा हो जाएगा। फटाफट हम अपने बर्गर को असेंबल कर लेते हैं। तो नीचे वाले पोर्शन में एक से दो टीस्पून भर के सॉस लगा देते हैं और उसी के ऊपर हम टिक्की रख देंगे और दूसरे वाले साइड भी हम अच्छे से सॉस को लगा देंगे।
और इसके ऊपर हम अनियन जो हमने स्लाइस किया था और टमाटो रख देते हैं। इसके ऊपर रखेंगे हम अपनी स्पेशल वाली चीज़ जो हमने बर्गर को ट्विस्ट दिया है, मैगी रख देते हैं ढेर सारी। और उसके ऊपर हम रखेंगे एक चीज़ स्लाइस। इसको हम चीज़ स्लाइस के साथ बनाएंगे, दूसरा विदाउट चीज़ स्लाइस बनाएंगे। और अब हम दूसरे वाले पोर्शन को इसके ऊपर रख देते हैं। friends, यहाँ पे हमारा बर्गर देखने में बहुत टेम्पटिंग लग रहा है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और ऐसे ही फटाफट हम दूसरा बर्गर भी तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे सेम उसके ऊपर पैटी रखेंगे और यहाँ पे हम डालेंगे अच्छे से ढेर सारा मैगी। यहाँ पे आपको कंजूसी नहीं करना है, जब मैगी बर्गर है तो यहाँ पे हमें उसका पूरा टेस्ट लेना है। यहाँ पे हम इसमें चीज़ भी नहीं डालेंगे। और दूसरे साइड पे भी अच्छे से सॉस लगा के और उसके ऊपर अनियन और टोमेटो स्लाइस लगा के इसके ऊपर रख देते हैं। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को आप भी ट्राई करिए, बहुत आसान पर बहुत ही टेस्टी। और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ वीडियोज़ के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे रिक्वेस्ट है, लाइक शेयर कमेंट भी किया करें। Thanks for watching.